Anne Frank. Anne Frank का जन्म 12 जून 1929 को हुआ और एनी फ्रैंक एक जीविश लड़की थी जिसने तब लिखना शुरू किया जब उसके परिवार और उसके चार दोस्त एम्स्टर्डम में छुपकर रह रहे थे जब जर्मनी में वर्ल्ड वॉर II हो रहा था। उसके परिवार को एम्स्टर्डम में आना पड़ा जब नाजीज ने अपना पावर जर्मनी में बिठा लिया। पर वो लोग पकड़े जाते हैं जब नाजीज अपना ऑक्यूपेशन नीदरलैंड तक बढ़ाते हैं। जैसे जैसे जीविश लोगों पर अत्याचार बढ़ता गया, उसका परिवार उसके फादर ऑटो फ्रैंक के ऑफिस के बिल्डिंग में छुपकर रहने लगे। 2 सालों तक छुपने के बाद किसी ने उनका पता बता दिया और वो लोग पकड़े जाते हैं और उन्हें कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया जाता है, जहां पर एनी की मृत्यु हो जाती है टाइफस की वजह से। सिर्फ उसके फादर ऑटो फ्रैंक जो है वो बचते हैं और वो एम्स्टर्डम वापस आते हैं जब वॉर ख़त्म हो जाता है और उनको एनी फ्रैंक की डायरी मिलती है जिसे वो पब्लिश करवाते हैं as a name the diary of a young girl. ये डायरी एनी फ्रैंक को उसके 13th birthday पर मिली थी।
तो एनी फ्रैंक कहती है कि मुझ जैसी एक 13 साल की लड़की का डायरी लिखना बहुत ही स्ट्रेंज बात है। क्यों स्ट्रेंज है? क्योंकि मुझ जैसी एक 13 साल की स्कूल जाने वाली लड़की का डायरी पढ़ने में कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा। फिर वह कहती है कि ठीक है, कोई बात नहीं, पर मैं लिखना चाहती हूँ और इस वक्त मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने दिल के बोझ को हल्का करना, इसलिए मैं लिखना चाहती हूँ।
कागज़ में मनुष्य से ज़्यादा सहनशीलता होती है। इसके बारे में एनी फ्रैंक ने उन दिनों सोचा जब वह घर पर अकेली थी और उदास महसूस कर रही थी, यह सोचते हुए कि उन्हें घर पर ही रुकना चाहिए या बाहर जाना चाहिए। आखिर में वह घर पर ही रुक गई और उन्होंने कहा कि हाँ, कागज़ में अधिक सहनशीलता होती है। उनकी यह योजना थी कि वह यह सख्त किताब जिसे लोग शान से डायरी कहते हैं किसी को पढ़ने नहीं देंगी तब तक जब तक कि उन्हें कोई सच्चा मित्र नहीं मिल जाता, और इससे शायद रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ेगा। फिर एनी फ्रैंक कहती है कि मैं उस महत्वपूर्ण बात पर आती हूँ जिसने मुझे डायरी लिखने के लिए प्रेरित किया, और वह यह था कि मेरा कोई दोस्त नहीं था।
फिर एनी फ्रैंक कहती है कि मैं इस बात को स्पष्ट कर देना चाहती हूँ क्योंकि मेरी इस बात पर कोई भरोसा नहीं करेगा कि एक 13 साल की लड़की अपने संसार में बिल्कुल अकेली है, और मैं अकेली हूँ भी नहीं। मेरे पास एक प्यार करने वाले माता पिता है, एक 16 साल की बहन है और 30 व्यक्ति ऐसे हैं जिन्हें मैं अपना दोस्त कह सकती हूँ।
मेरा एक परिवार है, प्यार करने वाली मौसी है, चाचियाँ हैं और एक अच्छा घर है। फिर एनी फ्रैंक कहती है कि ऊपरी तौर पर देखा जाए तो मेरे पास सब कुछ है सिवाय एक सच्चे मित्र के। जब मैं अपने दोस्तों के साथ होती हूँ तो सिर्फ मौज मस्ती के बारे में ही सोचती हूँ। मैं उनसे अपने प्रॉब्लम्स शेयर नहीं कर सकती। हो सकता है कि यह मेरा दोष है कि मैं उनसे अपना प्रॉब्लम शेयर नहीं कर सकती, पर ऐसा ही है और इसे बदलना संभव नहीं है, इसलिए मैंने डायरी शुरू की है। एनी फ्रैंक ने अपने डायरी का नाम किटी रखा था। फिर एनी फ्रैंक कहती है कि मेरे पिता जो सबसे प्रिय पिता है, उन्होंने मेरी माँ से तब तक शादी नहीं की जब तक कि वह 36 इयर्स और मेरी माँ 25 इयर्स की ना हो गई। मेरी बहन मार्गरेट का जन्म 1926 में जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में हुआ था और मेरा 12 जून 1929 में। मैं 4 साल तक फ्रैंकफर्ट में रही। 1933 में मेरे पिता हॉलैंड में आ गए। मेरी माँ एडिथ हॉलैंडर फ्रैंक उनके साथ रहने के लिए सितंबर में गई, जबकि मार्गरेट और मैं अपनी दादी माँ के साथ रहने के लिए आचन चली गई। मार्गरेट दिसंबर में हॉलैंड चली गई और मैं फरवरी में, जब मुझे उसके जन्मदिन के उपहार के रूप में लाया गया। फिर एनी फ्रैंक कहती है कि मैंने फ़ौरन ही मॉन्टेसरी स्कूल में नर्सरी की पढ़ाई शुरू कर दी। मैं 6 सालों तक वहीं रही, जहाँ पर मैंने पहली कक्षा से शुरू की थी। 6th class में मिसेस क्यूपरस मेरी क्लास टीचर थी। वर्ष के अंत में हम दोनों की आंखों में आंसू थे जब हम दोनों ने एक दूसरे को फेयरवेल में गुड बाय बोला। 1941 की गर्मियों में दादी माँ बीमार पड़ गई और उनका ऑपरेशन करवाना पड़ा, इसलिए मेरा जन्मदिन उस साल बिना सेलिब्रेशन के ही बीत गया। जनवरी 1942 में दादी माँ का स्वर्गवास हो गया। कोई नहीं जानता, मैं अक्सर उन्हें याद करती हूँ और उन्हें अभी भी प्यार करती हूँ। 1942 का यह जन्मदिन पहले जन्मदिन की कमी को पूरा करने के लक्ष्य में मनाया गया था और अन्य मोमबत्तियों के साथ दादी माँ की मोमबत्ती भी जलाई गई थी। फिर एनी फ्रैंक कहती है कि हम चारों का स्वास्थ्य अभी भी ठीक ठाक है और इसके साथ मैं आज की तारीख 20 जून 1942 पर आती हूँ। तो यहाँ से एनी फ्रैंक की डायरी एंट्री शुरू होती है जो 1942 के 20 जून शनिवार को लिखी गई थी। एनी कहती है, डियर किटी, हमारी पूरी कक्षा भय के मारे बुरी तरह से कांप रही थी और इसकी वजह थी अगली मीटिंग, जिसमें अध्यापक यह तय करने वाले थे कि कौन अगली कक्षा में जाएगा और किसको पिछली कक्षा में रोक लिया जाएगा।
आधी कक्षा शर्तें लगा रही थी। GN मेरी फ्रेंड और मैं अपने पीछे बैठे दो लड़के CN और जैक्स की मूर्खता पर हंस रहे थे, जिन्होंने अपनी छुट्टियों की बचत को दांव पर लगा दिया था। सुबह से रात तक तुम पास हो रहे हो, नहीं मैं नहीं, हाँ तुम, यही चलता रहा। यहाँ तक कि मेरा चिल्लाना और मेरा प्रार्थना भी उन्हें शांत नहीं कर पाया।
अगर तुम मुझसे पूछो तो मेरी कक्षा में इतने मूर्ख हैं कि 1/4 यानी कि 1/4 विद्यार्थियों को इसी कक्षा में रोक लिया जाना चाहिए। फिर एनी कहती है, but the teachers are the most unpredictable creatures on this earth. मतलब जो टीचर्स लोग होते हैं वो धरती पर ऐसे प्राणी हैं जिनके बारे में कोई भविष्यवाणी नहीं की जा सकती। मैं अपने सहेलियों और अपने बारे में चिंतित नहीं हूँ, टेंस्ड नहीं हूँ। हम तो पास ही हो जाएंगी। एक ही सब्जेक्ट है जिसके बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, वो है मैथ्स। जो भी हो, हम सिर्फ इंतज़ार कर सकते हैं, तब तक हम एक दूसरे को निराश ना होने के लिए कह सकते हैं। मेरी सभी टीचर्स से अच्छी पटती है, यानी कि अच्छे रिलेशंस है। कुल 9 टीचर्स हैं, जिनमें 7 मेन हैं और 2 वुमेन हैं। मिस्टर के सिंह जो कि ओल्ड फैशन मैथ्स टीचर है, पता नहीं कितने सालों से मुझसे नाराज़ है क्योंकि मैं ज़्यादा बात करती हूँ। उन्होंने मुझे बहुत सारी वार्निंग्स देने के बाद मुझे एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया। मुझे एक एसे लिखना था जिसका टॉपिक था अ चैटर बॉक्स। अ चैटर बॉक्स, इसके विषय में कोई क्या लिख सकता है। मैंने डिसाइड किया कि मैं इसके बारे में बाद में सोचूंगी, इसलिए मैंने अपना कॉपी बैग में रखा और चुप रहने की कोशिश की। उस शाम मेरे सारे काम ख़त्म करने के बाद मेरा ध्यान उस एसे की तरफ गया और मैं पेन और कॉपी लेकर बैठ गई। कोई दूसरा होता तो शब्दों के बीच में गैप छोड़कर, स्पेस छोड़कर ऐसे खुला खुला लिखकर दे देता, पर मैं तो बस बोलने की जो आवश्यकता होती है, नेसेसिटी को समझाना चाहती थी। मैं सोचती रही, सोचती रही, अचानक मुझे एक आइडिया आया। मैंने 3 पेज उस टॉपिक पे लिखा और मैं सेटिस्फाइड थी। मैंने आर्ग्यूमेंट किया कि बोलना एक स्टूडेंट का गुण होता है, फिर भी मैं अपने बोलने की आदत पर सुधार करूंगी, पर मेरे लिए ऐसा करना लगभग नामुमकिन था, इम्पॉसिबल था, क्योंकि मेरी माँ यदि ज़्यादा नहीं उतनी ही बोलती थी जितना मैं, और अपने विरासत में मिली हुई चीज़ के लिए, गुण के लिए कोई ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। मिस्टर केसिंग मेरे इस आर्ग्यूमेंट पर खुलकर हंसे, लेकिन उनके अगले लेसन के दौरान मैं बात करने लगी और उन्होंने मुझे दूसरा एसे लिखने के लिए दे दिया। इस बार टॉपिक था एन इनकॉरिजेबल चैटर बॉक्स। मैंने उसे भी लिख कर दे दिया और मिस्टर केसिंग के पास 2 लेसन तक कोई कंप्लेन नहीं आई, पर तीसरे लेसन के दौरान उनसे सहा ना गया। एनी फ्रैंक, कक्षा में बात करने के अपराध में तुम्हें पनिश किया जाता है। तुम फिर से एक निबंध लिख कर लाओगी जिसका टाइटल होगा quack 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 said mistress chatterbox. पूरी क्लास जोर जोर से हंसने लगी, मुझे भी हंसना पड़ा। हालांकि टॉपिक था चैटर बॉक्स और इस पर लिखने के लिए मेरे अंदर का इंटरेस्ट ख़त्म हो गया था। मेरी फ्रेंड शैनी, जो कि कविता लिखने में बहुत अच्छी है, उसने पूरे एसे को शुरू से लेकर अंत तक कविता में लिखने के लिए मेरी हेल्प करने का ऑफर दिया। मैं खुशी से नाच उठी। मिस्टर केसिंग इस रेडिकुलस सब्जेक्ट को देकर मेरा मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहे थे और मैं सुनिश्चित करूंगी कि यह मजाक उन्हीं के साथ हो। फाइनली मैंने अपनी कविता ख़त्म की और वह बहुत सुंदर बनी। यह एक बत्तख माँ, हंस पिता और 3 बत्तख के बच्चों के बारे में थी, जिनको उसके पिता ने चोंच मार मार कर इसलिए मार दिया था क्योंकि वह बहुत क्वैक क्वैक करते थे। लकीली मिस्टर केसिंग ने मजाक को सही ढंग से लिया। उन्होंने अपने कमेंट्स ऐड करके यह पोएम पूरी क्लास को सुनाई और दूसरी क्लास में भी सुनाई। तब से उन्होंने अपनी क्लास में बात करने के लिए मुझे परमिशन दे दिया और वो मुझे कोई एक्स्ट्रा होमवर्क भी नहीं देते थे। इसके अलावा मिस्टर केसिंग आजकल मजाक भी करने लगे हैं।